हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम arjun है और कुछ टाइम पहले मैंने MacBook Pro purchase की थी और हाल ही में मैंने इसके लिए ब्लैक कलर की Mujjo की लेदर स्लीव मंगाई है। तो मैंने सोचा आपको भी दिखाया जाए किस तरह की स्लीव आती है और कैसी इसकी बिल्ड क्वालिटी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और स्लीव के बारे में बात करते हैं। स्लीव कुछ इस तरह के येलो एनवलप में आई है, क्योंकि Mujjo नीदरलैंड्स बेस्ड कंपनी है तो ये स्लीव डायरेक्ट नीदरलैंड से आई है और इसको इंडिया में मेरे एड्रेस पर आने में लगभग एक हफ्ता लग गया था। ये स्लीव दो साल की वारंटी के साथ आती है और इसके साथ आपको थर्टी डे रिटर्न पॉलिसी भी मिलती है। तो अगर आपको पसंद ना आए तो आप इसे रिटर्न भी कर सकते हैं। मैंने मैकबुक के लिए Mujjo कंपनी की स्लीव क्यों मंगाई, इसका कारण है कि इससे पहले मैंने आईफोन 13 प्रो के लिए Mujjo का लेदर केस मंगाया था और इसे यूज़ करते हुए मुझे लगभग चार महीने हो चुके हैं। इस केस की क्वालिटी इतनी अच्छी है कि अभी तक ये बिल्कुल न्यू जैसा लगता है और इसकी वेजिटेबल टैन लेदर जितनी यूज़ करते हैं उतनी ज़्यादा खिलकर बाहर आती है। एप्पल का लेदर केस पाँच हज़ार पाँच सौ का आता है और मुझे ये Mujjo वाला केस चौंतीस सौ रुपये का पड़ा था, तो ये उससे सस्ता और अच्छा भी है। इसे चार महीने यूज़ करके मैं कह सकता हूँ कि अभी तक का ये बेस्ट आईफोन का लेदर केस है जिसे आप परचेज कर सकते हैं और यही कारण था कि मैकबुक के लिए भी मैंने Mujjo की लेदर स्लीव मंगाना प्रेफर किया। ये स्लीव मैंने ब्लैक कलर में मंगाई है जो दिखने में कुछ इस तरह की आती है। इसके ऊपर की तरफ आपको लेदर कवर मिलता है। ये 100% वेजिटेबल टेन लेदर है जो कि हाथ में लेके बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का लगता है और इसकी खास बात है कि जितना आप इसे यूज करते हैं उतना ही ये और बढ़िया दिखता है। यहाँ लेफ्ट साइड में आप देखेंगे तो आपको Mujjo का लोगो देखने को मिलेगा जो इस लेदर के अंदर एनग्रेव्ड है। यहाँ इस तरफ आपको बटन देखने को मिलता है जहाँ से आप इस स्लीव को ओपन कर सकते हैं। Mujjo अपनी स्लीव्स को हैंडमेड बनाता है जिससे इसकी हर एक स्लीव यूनिक बन जाती है। स्लीव के नीचे की तरफ आपको ऊन के जैसा मटेरियल मिलता है जिसे फेल्ट कहते हैं। ये वोवन और दूसरे टेक्सटाइल मटेरियल को एक साथ प्रेस करके बनता है। ये मटेरियल वाटर रिपेलेंट है तो इसके अंदर इजीली पानी नहीं जाता है और जो मटेरियल है ये काफी सॉफ्ट भी है तो मैकबुक इसमें आराम से रखी जा सकती है बिना कोई स्क्रैच लगे। ये फेल्ट 3.5 mm मोटा है तो ये मैकबुक को भी काफी अच्छी तरीके से प्रोटेक्ट करेगा। स्लीव में आपको दो अलग अलग कंपार्टमेंट्स देखने को मिलते हैं। लास्ट कंपार्टमेंट में आपको कार्ड होल्डर भी मिलता है जो कि सेम वेजिटेबल टेन लेदर से बना है। स्लीव का बटन भी काफी हाई क्वालिटी का दिया गया है जिसके ऊपर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको क्राफ्टमैनशिप बाय Mujjo लिखा हुआ मिलेगा। बटन भी काफी स्मूथ है और इसको खोलने और बंद करने पर आपको काफी अच्छा सा साउंड सुनने को मिलता है। बाकी ओवरऑल इसके टेक्सचर की बात करूं तो देखने में ये स्लीव बहुत ही प्रीमियम लगती है। नीचे की तरफ आपको दो पंच होल्स मिलते हैं, मे बी डिजाइन का पार्ट है। तो चलिए अब स्लीव में MacBook Pro को डाल के देखते हैं। जैसा आपने देखा बिल्कुल परफेक्टली इस स्लीव में मैकबुक आ गई है। ये स्लीव मैंने 13 इंच MacBook Pro के हिसाब से मंगाई थी। बाकी स्लीव 16 इंच की भी आती है, तो अगर आपके पास 16 इंच MacBook Pro है तो आप 16 इंच वाली स्लीव मंगा सकते हैं। लास्ट कंपार्टमेंट में मैकबुक जाने के बाद भी इसमें काफ़ी स्पेस बचा हुआ है, तो मैं चाहूँ तो डॉक्यूमेंट्स यहाँ भी रख सकता हूँ। इसके अलावा फ्रंट कंपार्टमेंट भी दिया हुआ है, तो मैं चाहूँ तो यहाँ चार्जिंग केबल्स भी रख सकता हूँ। लास्ट में बटन को प्रेस करके मैं स्लीव को बंद कर सकता हूँ। तो मैकबुक इसके अंदर आ चुकी है। अब मैं इसको आराम से मेरे साथ कैरी कर सकता हूँ और जब चाहूँ मैं इसे ईजिली स्लीव से बाहर निकाल कर यूज़ कर सकता हूँ।
तो दोस्तों कुछ इस तरह की स्लीव थी, मुझे तो काफ़ी पसंद आई। ये मैंने Mujjo की वेबसाइट से 69 डॉलर की मंगाई थी, जो इंडिया के हिसाब से 5000 के आसपास पड़ती हैं। सुनने में प्राइस ज़्यादा लगता है, पर जब मैकबुक खुद ही इतनी महंगी है तो इसे प्रोटेक्ट करने में कंजूसी करने का फ़ायदा नहीं है। बाकी मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में Mujjo की वेबसाइट की लिंक दे रखी है, आप चाहें तो वहाँ जाके इसके बारे में और जान सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।